Hlo dosto, कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों हमारे टॉपिक चल रहा था हिंदी के प्रमुख साहित्यकार। तो देखिए आपके सिलेबस में जो हिंदी के साहित्यकार और जो कवि दिए हुए हैं वो दो भागों में विभाजित हैं, एक गद्य खंड में और एक पद्य खंड में। तो सबसे पहले हम लोग गद्य खंड को कवर कर रहे हैं और हिंदी के साहित्यकारों की तीन वीडियो मैं आपको दे चुका हूँ, जिसमें हम लोग छः साहित्यकारों के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। देखिए वर्तमान में दो या तीन प्रश्न यहाँ से बन रहे हैं, तो बहुत हमारी महत्वपूर्ण बहुत महत्वपूर्ण हमारी ये सीरीज चल रही है। आज हम लोग अध्ययन करने वाले हैं महादेवी वर्मा और शैलेश मटियानी जी का। तो चलिए शुरुआत करते हैं महादेवी वर्मा जी से। तो देखिए यह महादेवी वर्मा का एक छायाचित्र है। चलिए शुरुआत करते हैं। इनका जन्म देखिए वर्तमान में देखा जा रहा है, जो हमारे साहित्यकार हैं या जो कवि हैं उनके जन्म से संबंधित एग्जाम में प्रश्न बन जाता है। तो देखिए इनका जन्म हुआ था 26 मार्च 1907 को, कहाँ पर? फर्रुखाबाद, उत्तर प्रदेश में। इनके पिता का नाम था गोविंद प्रसाद वर्मा, माता का नाम था हेमरानी देवी। देखिए महादेवी महादेवी वर्मा हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक हैं। बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों ये क्वेश्चन है। महादेवी वर्मा हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक हैं। छायावादी युग से ये संबंधित हैं। तो महादेवी वर्मा हिंदी साहित्य में छायावादी युग के चार प्रमुख स्तंभों में से एक है। और देखिए इन्हें आधुनिक मीरा भी कहा जाता है। क्वेश्चन बनेगा आधुनिक मीरा किसे कहा जाता है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? महादेवी वर्मा को। कवि निराला ने इन्हें हिंदी के विशाल मंदिर की सरस्वती कहा। ये दोस्तों कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं कि महादेवी वर्मा को हिंदी के विशाल मंदिर की सरस्वती किसने कहा था, तो ये कहा था कवि निराला ने। प्रसिद्ध पत्रिका चांद का संपादन भी इन्होंने किया था। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है। जो साहित्यकार होते हैं उनने अगर किसी पत्रिका का संपादन किया होता है तो वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत रहती है। तो एक पत्रिका थी, पत्रिका नाम क्या, पत्रिका का नाम क्या था? चांद। इनका संपादन इसने कब किया था? उन्नीस, मतलब इस पत्रिका का संपादन महादेवी वर्मा जी ने कब किया था? 1932 में। फिर देखिए भारत में महिला कवि सम्मेलन की नींव इन्होंने ही रखी थी। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि भारत में महिला कवि सम्मेलन की नींव किसने रखी थी, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? महादेवी वर्मा ने। पुरस्कार की हम लोग बात करते हैं। देखिए बार बार मैं आपसे कहता हूं कि ये क्वेश्चन दोस्तों हिंदी में कई बार पूछा गया है। वर्तनी शुद्धि वाले में आप लोग क्या करते हैं, ऐसे करके पुरस्कार सही करके आते हैं। पुरस्कार अधिकांश देखा गया है, बहुत बच्चे यहाँ पर गलती करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर से आप वर्तनी भी, भी आप लोग, मैं जो भी एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण होता है ना वो मैं साथ में लेके चलता हूँ। तो देखिए अधिकांश बच्चे क्या करते हैं, पुरस्कार लिखते हैं। ये पुरस्कार नहीं होता है और एग्जाम में यहाँ पर आता है, ये ऐसे लिखा जाता है पुरस्कार। देखिए ऐसे लिखा जाएगा, ये पुरस्कार लिखा जाता है ना कि पुरस्कार। तो ऐसे आपको नहीं करना है, ये इसका बिल्कुल ये पुरस्कार ऐसे लिखा जाएगा। कभी-कभी ये भी वर्तनी शुद्धि में आ जाता है। तो देखिए ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको मिलता है 1982 में। इनका एक यामा काव्य संग्रह था, यामा, अगर मैं कहूँ यामा इनकी काव्य रचना के लिए हजारों बार मैं कहूँगा, अगर हम एग्जामों को ले लेते हैं, बहुत सारे एग्जाम, केंद्रीय एग्जाम हो, राज्य स्तरीय एग्जाम हो, उत्तराखंड का एग्जाम हो, तो काफ़ी बार दोस्तों ये क्वेश्चन एग्जाम में रखा गया है। तो यामा मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा महादेवी वर्मा से, बिल्कुल याद कर लेंगे। जो यामा जो काव्य संग्रह है वो किसका है? महादेवी वर्मा जी का। इसके लिए ही इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिलता है कब? 1982 में। उसके बाद देखिए इनको पद्म भूषण कब मिलता है? 1956 में। पद्म विभूषण कब मिलता है? 1988 में। भारत भारती पुरस्कार कब मिलता है? 1982 में। और सक्सेरिया पुरस्कार कब मिलता है? 1934 में। इनकी रचना थी नीरजा के लिए। तो इस प्रकार से इनको ये पुरस्कार मिले थे, जिसमें यामा रचना बहुत महत्वपूर्ण रहेगी और ज्ञानपीठ, पद्म भूषण, पद्म विभूषण देश के जो सर्वोच्च सम्मान होते हैं वो इनको मिले हैं। तो इनके बारे में दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि इनको ये पुरस्कार कब मिले थे। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं आगे। उसके बाद देखिए 1977 में कुमाऊं विश्वविद्यालय तथा उन्नीस सौ चौरासी में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय ने महादेवी वर्मा जी को डी लिट की उपाधि दी थी। 1936 में वर्मा जी ने रामगढ़ नैनीताल मतलब उत्तराखंड में मीरा मंदिर नाम से एक बंगला बनाया। इसी में वर्तमान में महादेवी वर्मा संग्रहालय खोला गया है। जब मैं आपको नैनीताल जनपद पढ़ा रहा था तो मैंने वहाँ पर से आपको ये चीज़ें पढ़ाई थी कि जो महादेवी वर्मा का संग्रहालय है वो कहाँ पर है, रामगढ़ नैनीताल में। ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में कई बार आ भी चुका है। उसके बाद देखिए इन्होंने 1955 में इलाहाबाद में साहित्यकार संसद की स्थापना की तथा रंगवाणी नाट्य संस्था भी इन्होंने स्थापित की थी। फिर देखिए साहित्य अकादमी की सदस्यता ग्रहण करने वाली ये प्रथम महिला हैं। बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहेगा कि साहित्य अकादमी की सदस्यता ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, महादेवी वर्मा। प्रथम रचना इनकी कौन सी थी, इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत हम कह सकते हैं बहुत ऊंचे दर्जे की ये साहित्यकार रही हैं, बहुत इनका कद काफ़ी ऊंचा है साहित्य, जो साहित्य का हमारा क्षेत्र है, तो यहाँ से क्वेश्चन दोस्तों बनने की बहुत संभावना रहती है। प्रथम रचना कौन सी है इनकी, निहार, जो कि 1930 में इन्होंने इसको लिखा था। इनकी मृत्यु कब होती है, 1987 में, और कहाँ पर होती है, इलाहाबाद में। चलिए इनकी रचनाओं के बारे में अब हम लोग अध्ययन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग अध्ययन करते हैं इनके काव्य संग्रह का। पहला है निहार, रश्मि, नीरजा, ये अलग अलग हैं। दीपशिखा, यामा, 1936 में यामा देखिए अभी मैंने आपको बताया था ना, इसी के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था और बहुत महत्वपूर्ण दोस्तों इनका एक काव्य संग्रह है, यहाँ से बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। सांध्य गीत, अग्निरेखा, प्रथम आयान और सप्तपूर्णा, तो ये सारे महत्वपूर्ण हैं। इनका काव्य संग्रह बहुत बार दोस्तों एग्जाम में पूछे गए हैं। इन सब में जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है वो है यामा, जो कि बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद देखिए रेखा चित्र इनके कौन कौन से हैं, अतीत के चलचित्र और स्मृति की रेखाएं, ये भी दोस्तों बार बार एग्जाम में पूछी गई हैं, महत्वपूर्ण हैं। फिर देखिए संस्मरण इनके कौन कौन से हैं, पथ के साथी, मेरे बचपन के दिन, मेरा परिवार, और इन्होंने एक संस्मरण ही लिखा था, संस्मरण, संस्मरण के अंतर्गत इन्होंने एक संस्मरण भी लिखा था। हालांकि ये क्वेश्चन मुझे लगता नहीं सब बनेगा, लेकिन पथ के साथी, मेरे बचपन के दिन और मेरा परिवार बहुत महत्वपूर्ण है। निबंध श्रृंखला की हम लोग बात करते हैं, निबंध संग्रह है इनका, श्रृंखला की कड़ियाँ, संकल्पिता, चिंतन के क्षण, विवेचनात्मक गद्य, क्षणदा, संधिनी, साहित्यकार की आस्था तथा अन्य निबंध। तो ये इनके रहे थे निबंध संग्रह। बाल कविता, तो बाल कविता इनके कौन कौन से थे? ठाकुर जी भोले हैं, आज खरीदेंगे हम ज्वाला, तो ये इनकी, इनकी ये बाल कविताएं हैं। उसके बाद देखिए आते हैं कहानियाँ में। कहानियाँ इनकी बहुत महत्वपूर्ण है। भक्तिन, अभी हाल ही के एग्जाम में पूछा गया था भक्तिन, तो ये बहुत महत्वपूर्ण रहेगा कि भक्तिन जो कहानी है वो किसकी है, ये है महादेवी वर्मा जी की, इंपॉर्टेंट है भक्तिन। गौरा गाय, बिबिया, बिंदा, देखिए बिंदा बहुत महत्वपूर्ण है। ये देखिए केंद्रीय स्तर के एग्जाम में कई बार दोस्तों क्वेश्चन बना हुआ है बिंदा, और पीसीएस के एग्जाम में भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कि जो बिंदा रचना है वो किसकी है, तो ये है किसकी, महादेवी वर्मा की, जो इनकी कहानी हो जाएगी। गिल्लू, गिल्लू तो बहुत बार दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है। गिल्लू, सोना, नीलू, दुर्लभ खरगोश, रामा और घीसा, तो ये इनकी कहानियां हैं, सारी महत्वपूर्ण है, बार बार दोस्तों एग्जाम में पूछी गई हैं। अगर मैं कहूँ कहानियों में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन सी है, भक्तिन, बिंदा और गिल्लू, ये तीन तो इनकी इतनी इंपॉर्टेंट कहानियां हैं जिनसे बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए इनके अन्य गीत संकलन हैं जहां से दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बन चुके हैं, जैसे कि आत्मिका, निरंतरा, परिक्रमा, तीनों अलग अलग हैं, गीत पर्व, स्मारिका और दीप गीत, तो ये इनके गीत संकलन हैं। उसके बाद देखिए एक आता है मधुर मधुर मेरे दीपक जले, प्रसिद्ध कविता, ये एक कविता है इनकी, कविता का नाम है मधुर मधुर मेरे दीपक जले। ये उत्तराखंड के एग्जाम में भी कई बार एक क्वेश्चन बन चुका है कि मधुर मधुर मेरे दीपक जले प्रसिद्ध कविता किसकी है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, महादेवी वर्मा की। इनकी कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण कविताएं हैं जिनको मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। कविताओं के शीर्षक हैं जैसे कि देखिए, जाग तुझको दूर जाना, मुरझाया फूल, अधिकार, धूप सा तन दीप सी मैं, नींद में सपना बन अज्ञात, कौन तुम मेरे हृदय में, ये इनकी महत्वपूर्ण इनके गीत संकलन है। उसके देखिए इसके अलावा दो और हैं, उनको भी नोट कर लेंगे। जो तुम, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, जो तुम आ जाते, जो तुम आ जाते एक बार, ये भी इनका एक बहुत ही महत्वपूर्ण कविता संग्रह है, जो तुम आ जाते एक बार, इसको नोट कर लेंगे। उसके बाद देखिए एक और आता है, एक इनका है मैं अनंत, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं अनंत, मैं अनंत में लिखती, मैं अनंत पथ, मैं अनंत पथ में लिखती। दरअसल मेरे पास दोस्तों पेन नहीं है, जिसके कारण से आपको आपको समझ में तो आ ही रहा होगा, लेकिन बस अच्छा नहीं दिख रहा होगा स्क्रीन पर, लेकिन समझ में आपको आ ही रहा होगा। तो जो तुम आ जाते एक बार और मैं अनंत पथ में लिखती जो, तो ये इनकी, इनके अन्य गीत संकलन है जो कि एग्जाम में दोस्तों बार बार पूछे गए हैं। देखिए मधुर मधुर मेरे दीपक जले सर्वाधिक बार दोस्तों मैं कहूँगा एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए ठीक है, बढ़ते हैं हम लोग आगे।
उसके बाद देखिए अगले आते हैं शैलेश मटियानी जी, ये भी गद्य खंड में ही आते हैं। जन्म की बात कर लेते हैं, इनका एक छायाचित्र है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर। जन्म की बात करते हैं तो 14 अक्टूबर 1931 को इनका जन्म हुआ। कहाँ पर? बाड़े छीना अल्मोड़ा। देखिए ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में पूछा गया है, क्योंकि देखिए इनका जन्म उत्तराखंड में हुआ है। अगर उत्तराखंड का एग्जाम होगा तो यहाँ पर जिन साहित्यकारों का जन्म हुआ होगा तो वहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना बहुत रहती है। तो इनका जन्म कब हुआ था? 1931 में। कहाँ पर हुआ? बाड़े छीना में, अल्मोड़ा में एक जगह है बाड़े छीना, तो वहाँ पर इनका जन्म हुआ। और अल्मोड़ा किस राज्य में आता है? उत्तराखंड में ही आता है, आप सब लोग जानते ही हैं। उसके बाद देखिए बचपन का नाम भी इनका पूछा गया एग्जाम में, रमेश चंद्र सिंह मटियानी इनके बचपन का नाम रहेगा। तो देखिए यहीं से आप लोग निकाल सकते हैं, देखिए शैलेश से ही आप लोग निकाल सकते हैं रॉ, इस सौ को अब रॉ बना दीजिए बिल्कुल देखिए, और थोड़ा सा चेंज कर देंगे, रमेश बन जाएगा यहाँ पर, तो इसमें आपको ज़्यादा दिक्कत होगी नहीं। तो रमेश चंद्र सिंह मटियानी, कहीं कहीं पर रमेश सिंह मटियानी, रमेश चंद्र मटियानी भी लिखा हुआ है, लेकिन इनका जो बचपन का पूरा नाम है वो है रमेश चंद्र सिंह मटियानी। एग्जाम में दोस्तों क्वेश्चन पूछा भी गया है। पिता का नाम क्या रहेगा? बिशन सिंह मटियानी। पत्नी का नाम क्या रहेगा? नीला मटियानी। कार्यक्षेत्र साहित्यकार, उपन्यासकार और संपादक। और देखिए विकल्प और जनपक्ष नामक पत्रिकाओं का इन्होंने संपादन किया था। ये क्वेश्चन दोस्तों बन चुके हैं एग्जाम में कि विकल्प और जनपक्ष नामक पत्रिकाओं का संपादन किसने किया था, तो ये किया था शैलेश मटियानी ने। बोरीवली से बोरी बंदर, ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि बोरीवली से बोरी बंदर तक। देखिए यहाँ पर एक बात दोस्तों, यहाँ पर एक काम करेंगे, ये आएगा बोरीवली से बोरी बंदर तक, यहाँ पर से ऐसे कर लेंगे तक जो और जोड़ लेंगे इसमें, बोरीवली से बोरी बंदर तक। तो इनका पहला व प्रसिद्ध उपन्यास था, इसको नोट कर लेंगे। बोरीवली से बोरी बंदर तक इनका पहला व प्रसिद्ध उपन्यास था। बहुत बार उत्तराखंड के एग्जामों में पूछा गया है, बहुत बार दोस्तों एग्जाम में पूछ लिया गया है उत्तराखंड के एग्जाम में। मोस्ट इंपोर्टेंट मैं कहूँगा शैलेश मटियानी जी से मोस्ट इंपोर्टेंट ये क्वेश्चन रहेगा, बोरीवली से बोरी बंदर तक। फिर देखिए इनको जो पुरस्कार मिलते हैं, फणीश्वर नाथ रेणु पुरस्कार कब मिला था? उन्नीस सौ तिरासी में। कुमाऊं विश्वविद्यालय द्वारा डी लिट की उपाधि इनको कब दी गई? उन्नीस सौ चौरानवे में। राहुल सांकृत्यायन पुरस्कार इनको कब दिया गया था? दो सन दो हज़ार में। और देखिए इन्होंने महाभोज कहानी पर इन्हें उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का प्रेमचंद्र पुरस्कार दिया गया। यहाँ पर से एक बात ध्यान रखेंगे, जो महाभोज उपन्यास है, महाभोज एक उपन्यास मैंने आपको लिखवाया था कब? मन्नू भंडारी वाले में। जब मैं आपको मन्नू भंडारी पढ़ा पढ़ा रहा था तो वहाँ पर मैंने आपको बताया था जो महाभोज उनका उपन्यास था, लेकिन देखिए इन्होंने महाभोज कहानी लिखी थी एक, उस पर इनको उत्तर प्रदेश हिंदी संस्थान का प्रेमचंद्र पुरस्कार दिया गया था। ये बात आपको ध्यान में रखनी है। इनकी मृत्यु कब होती है? चौबीस अप्रैल दो हज़ार एक को। कहाँ पर होती है? दिल्ली में। चलिए इनकी रचनाओं के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो इनकी रचनाएं बहुत सारी हैं, बहुत सारे इन्होंने उपन्यास लिखे थे, बहुत सारी इनकी कहानियां हैं। तो यहाँ से दोस्तों बार बार एग्जाम में क्वेश्चन बने हुए हैं, तो उनका हम लोग अध्ययन करते हैं। मुठभेड़ बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आ चुका है। हौलदार बहुत महत्वपूर्ण है। बोरीवली से बोरी बंदर तक दोस्तों कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बन चुका है, बोरीवली से बोरी बंदर तक, तो नोट करेंगे इसको। कबूतर खाना, चौथी मुट्ठी, चिट्ठी सैन, सर्पगंधा, बेला हुई अबेर बहुत महत्वपूर्ण है, एक मूठ सरसों बहुत महत्वपूर्ण है, मुख सरोवर के हंस, दो बूंद जल, जल तरंग अलग अलग हैं, चार चंद औरतों का शहर, माया सरोवर, नागवल्लरी, अर्धकुंभ की यात्रा, पुनर्जन्म के बाद, भागे हुए लोग, रामकली और सवित्री। तो दोस्तों ये इनके उपन्यास हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। इसके अलावा भी इनके उपन्यास हैं, देखिए आकाश कितना अनंत है, उगते सूरज की किरण, बावन नदियों का संगम, किस्सा नर्मदा बेन गंगूबाई, बारूद और बचूली, उत्तरकांड, गोपुली गफूरन, छोटे छोटे पक्षी, तिरिया भलीना काट की। तो दोस्तों ये इनके उपन्यास हैं, बार बार यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इनके सारे उपन्यास बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहले भी मैंने आपको बताया था जो भी साहित्यकार होगा उसके जो भी उपन्यास होंगे वो बहुत महत्वपूर्ण होंगे, वो आपको याद करने ही पड़ेंगे। कहानी संग्रह की हम लोग बात करते हैं, मेरी तैंतीस कहानियाँ एग्जाम में आ चुका है, भेड़े और गडरिये, नाच जमूरे नाच, दो दुखों का एक सुख, दूसरों के लिए, जंगल में मंगल, हत्यारे, प्यास और पत्थर, हारा हुआ, बर्फ की चट्टान, चील, सफ़र पर जाने के पहले, पोस्टमैन, प्रेत मुक्ति, कमीने, अर्धांगिनी और डब्बू मलंग, ये इनकी है कहानी संग्रह है। और उसके बाद देखिए निबंध और संस्मरण की हम लोग बात करते हैं, किसके राम कैसे राम बहुत महत्वपूर्ण है, यदा कदा, कागज की नाव भी बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आ चुका है। लेखक की हैसियत से, जनता और साहित्य, राष्ट्रीय भाषा का सवाल, यथा प्रसंग, कभी कभार, राष्ट्रीयता को राष्ट्रीयता की चुनौतियाँ। इसके अलावा भी अलावा भी इनकी कुछ रचनाएं हैं, चलिए उसका हम लोग अध्ययन करते हैं। तो देखिए ये इनकी कुछ बाल साहित्य हैं, सिंधु और गंगा, रानी गौरैया, योग संयोग, चूहिया का दुल्हा, तो ये इनके कुछ बाल साहित्य हैं। बाल उपन्यास की हम लोग बात करते हैं, माँ तुम आओ, भरत मिलाप, फूलों की नगरी, सुबह के सूरज, हाथी और चींटी की लड़ाई, बिल्ली के बच्चे। उसके बाद देखिए इनकी लोक कथाएं दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है। लोक कथाएं यहाँ पर से दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन बनने की संभावना है लोक कथाओं से। तो डोटी प्रदेश की लोक कथाएं, कुमाऊं की लोक कथाएं, बारामंडल की लोक कथाएं, अल्मोड़ा की लोक कथाएं और चंपावत की लोक कथाएं, तो ये इनकी कुछ रचनाएं हैं। और देखिए इनके बारे में दो दो लाइन आपको और नोट करनी है। शैलेश मटियानी प्रसिद्ध आंचलिक साहित्यकार थे। ये दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि उत्तराखंड का या फिर ऐसे क्वेश्चन बन सकता है कि इनमें से आंचलिक साहित्यकार कौन है, तो शैलेश मटियानी जी को भी आंचलिक साहित्यकार बोला जाता है। और देखिए अगर क्वेश्चन ये बनता है हिंदी कथा का आंचलिक साहित्यकार किसे कहा जाता है, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, फणीश्वर नाथ रेणु को हिंदी हिंदी कथा का आंचलिक साहित्यकार कहा जाता है। तो कहीं कहीं पर यह भी लिखा है कि फणीश्वर नाथ रेणु के बाद आंचलिक साहित्यकार किसे कहा गया है, शैलेश मटियानी। तो फिलहाल आप लोग ऐसे ही याद रखिए जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो दोस्तों हमेशा की तरह एक बात, Facebook page से आप लोग ऐड हो जाइए, व्हाट्सअप नंबर मैंने आपको दिया हुआ है, Facebook page का लिंक भी मैंने आपको नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आपको कोई भी दिक्कत होती तो आप लोग मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।